एक समय था जब लोग सिरफ चाय को ही इंपोर्टन्स दिया करते थे लेकिन अब जब समय बदल गया है तो लोग जादा तर कॉफी ही पीना पसंद करते हैं यहां तक कि जब भी हमारे घर में महमान आते हैं तो होट कॉफी ही पीना पसंद करते हैं आज हम ऐसे ही एक कॉफी ब्रैंट के बारे में आपको बताने वाले हैं जिसकी कॉफी पूरे दुनिया में मशूर है हम बात कर रहे हैं American Coffee Company Starbucks की और ये बात जानकर आपको बहुत हैरानी होगी कि इस कमपनी में काम करने वाले एक शक्स ने इस कमपनी को खरीद लिया था एक छोटे से आउटलेट पर बेस्ट क्वालिटी कॉफी बीन्स बेचा करते थे उनका नाम था जेरी बॉल्बिन, जैक सीएगल और गॉर्डन वोकर दरसल उस वक्त के एक कॉफी रोस्टर बिजनसमैन अलफरेट पीट थे जन्हें वो तीनों जानते थे और उनी से इंस्पायर होकर उन तीनों ने अपना बिजनस स्टार्ट किया था और नाम रखा था स्टारबाक्स अपने बिजनस की शुरवाती दौर में वो आलफरेट पिट की ही शौप से कॉफी बीन्स खरीदा करते थे और फिर आगे चलके कुछ समय बाद डिरेक्ली कॉफी की खेती करने वालों से ही डील करने लगे जब बिजनस चल पड़ा तो उन्होंने अपने बिजनस की मारकेटिंग के लिए हावर्ड शिल्स को हाइर किया हावर्ड एक मिडल क्लांस फैमिली से थे और पैसे की कमी की वज़ा से उनके इलावा उनके घर में और कोई पढ़ाई नहीं कर पाया वो अपने घर में पहले थे जो ग्राजुएट थे बहुत कम उमर में ही जिन्दगी की तकलीफे क्या होती है उन्हें पता चल गया था हावर्ड के स्टार्बक्स जॉइन करने के बाद स्टार्बक्स का प्रॉफिट कई गुना बढ़ गया बच्वन में की हुई महनत उनके काम में साफ नजर आ रही थी एक बार किसी काम के सिलसले में हावर्ड इटली गए वहाँ उन्होंने देखा कि कॉफी पीने के लिए प्रॉपर कैफे जहां पर लोग ऑफिस की मीटिंग और दोस्तों के साथ शाम का समय बिताने आते थे ये देखकर जब वो वापस आए तो उन्होंने अपने बॉसस को अपने न्यू मार्केटिंग स्ट्राटेजी एस्प्रेसो कॉफी बनाने की सलहा दी ये स्ट्राटेजी कंपनी के ओनोर्स को बहुत पसंद आई और फिर स्टारबक्स को भी एक कैफे के तौर पर खोला गया उनकी ये स्ट्राटेजी सक्सेस्फुल हुई फिर कुछ समय बाद स्टारबक्स की ब्रांड वैल्यू बढ़ाने के लिए हावर्ट को फिर से एक और आईडिया आया कि क्यों ना स्टारबक्स की और भी ब्रांचेस खोली जाएं लेकिन उनके इस आईडिया को उनके बॉसस ने रेजेक्ट कर दिया क्योंकि वो उस समय इतना बड़ा रिस्क लेना नहीं चाहते थे हावर्ट ने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन बॉस के मना करने के बाद उन्होंने निराश होकर नौकरी छोड़ दी फिर कुछ समय बाद उन्होंने जी ओर्णर नाम का अपना एक कैफे खोला जैसा कैफे वो इटली में देखकर आये थे उसी से मिलता जुलता उन्होंने अपना कैफे बनाया और फिर जैसा कि उन्होंने सोचा था उनके इनी मार्केटिंग आइडियास से उनका ये बिजनस जोरो शोरो से चल पड़ा इसी बीच 1984 में स्टारबक्स ने आलफरेट पीट की कंपनी को खरीद लिया और अपना ध्यान कॉफी बीन्स बेचने पर ही लगाया और आगे चल कर स्टारबक्स ने अपना कॉफी कैफे बिजनस हावर्ट को बेच दिया वैसे तो इस डील के लिए हावर्ट के पास पैसे नहीं थे इसलिए उन्होंने इन्वेस्टर्स की मदद ली और डील फाइनल करी 3.8 मिलियन डॉलर्स में उसके बाद जैसा की हावर्ट का आइडिया था उन्होंने आउटलेट बढ़ाने शुरू कर दिये और फ्रंचाइजी भी बाटी और वक्त के साथ 1992 तक स्टारबक्स आउटलेट की संख्या 140 पहुँच चुकी थी और अगर बात करे भारत की तो 2012 मुंबई में टारटा ग्रूप के साथ पार्टनर्शिप करके स्टारबक्स ने अपना पहला आउटलेट खोला भारत में टारटा ग्रूप और स्टारबक्स की पार्टनर्शिप 50-50 है आज की डेट में स्टारबक्स कॉफी के साथ साथ स्नाक्स भी सेल करते हैं आज स्टारबक्स की मार्किट कापिटल 103 बिलियन यूएस डॉलर को भी पार कर चुका है ऐसी ही प्रेणा दायक कमाल विडियोस के लिए देखते रहे कमाल जिन्दगी प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब